नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। आज सुबह सुबह अच्छी खबर आई है बीपीएससी। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग का आप सामने नोटिफिकेशन देख रहे हैं। बीपीएससी ने जारी कर दिया है सीडीपीओ का नोटिफिकेशन। सीडीपीओ बहुत लोग नहीं जानते होंगे सीडीपीओ का फुल फॉर्म, तो मैं बता दूं, child development and project officer. ठीक है, child development and project officer होता है बाल विकास परियोजना पदाधिकारी। पदाधिकारी लिखा हुआ है, इसका मतलब आप जान सकते हैं कि ऑफिसर लेवल का ये पोस्ट है। और मैं इस पोस्ट से बहुत अच्छी तरह से परिचित हूं क्योंकि मेरी एक बहन है, दीदी हैं, जो कि child development and project officer हैं और झारखंड में अभी कार्यरत हैं। ठीक है, तो इस पोस्ट के बारे में मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं और किस प्रकार से उन्होंने तैयारी की थी मैंने देखा है, उनसे राय भी ली है, उनसे विचार भी किया है। बहुत पहले से मेरी दीदी, एक और दीदी हैं, उन्होंने भी तैयारी की थी, तो इसके बारे में मैं बता सकता हूं आप लोगों को, और खुद भी फॉर्म भरने वाला हूं तो साथ मिलकर के तैयारी करेंगे। लेकिन इससे पहले जान लेते हैं नोटिफिकेशन के बारे में। नोटिफिकेशन के बारे में यदि देखूं तो टोटल जो आपका वैकेंसी है वो मात्र 55 सीट के लिए है। ये याद रखिएगा, सीट जो है वो कम है, 55 सीट है, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं है, आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, आपको तो एक ही सीट से मतलब है। अनारक्षित के लिए यानी कि अनरिजर्व्ड के लिए 22 सीटें हैं। ठीक है, और जो ईडब्ल्यूएस है, अनरिजर्व्ड में ही जो 10% आरक्षण कोटा वाले आते हैं, EWS economical economically weaker section, उनके लिए 5 सीटें हैं। और बाकी कैटेगरीज के लिए भी आप देख सकते हैं, एससी के लिए 9 सीट है, अनुसूचित जनजाति के लिए यानी कि एसटी के लिए कोई सीट नहीं है, ओबीसी के लिए 11 सीट है और पिछड़ा वर्ग के लिए 6 सीट है और पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए 2 सीट है। और बाकी यहाँ पर देख सकते हैं 35% क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप कुल पदों में से महिलाओं की महिलाओं के लिए जो आरक्षित पद है उसमें अनारक्षित में 7 है, मतलब अनरिजर्व में, ईडब्ल्यूएस में 2 है, आपका 3 है एस एससी में, उसके बाद आपका अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि आपका अत्यंत पिछड़ा वर्ग एक्सट्रीमली बैकवर्ड कास्ट ईबीसी के लिए 4 है महिलाओं के लिए, और आपका पिछड़ा वर्ग के लिए जो है बैकवर्ड क्लास के लिए 2 है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल पदों की संख्या। जल्दी से आपको ये भी बता दूं कि फॉर्म भरने की तिथि कब है और फॉर्म स्टार्ट कब से होगा और फॉर्म आ, मतलब कि कब तक भरा जाएगा, यह भी मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर सबसे नीचे दिया हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि क्या है, यह है 5 मार्च। 5 मार्च से चालू हो जाएगा। ठीक है, और ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो है वह 1 अप्रैल 2021 है। तो ये दोनों डेट आप याद रख लीजिए, एक दो दिन में जो है आपका चालू होने वाला है फॉर्म भरना, तो बिल्कुल ही फॉर्म भरिए और निश्चिंत होकर के भरिए और तैयारी जबरदस्त कीजिए।
ठीक है, सीट चूंकि कम है तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा, बहुत सारे लोग भरते हैं। बीपीएससी वाले तो लगभग जितने भी लोग बीपीएससी की तैयारी करते हैं वो लोग तो निश्चित रूप से भरते हैं। बहुत लोग इंतजार भी कर रहे होंगे इस पद के आने का, वैकेंसी के आने का। अब आगे देख लेते हैं कि यहाँ पर तो दृष्टि बाधित और बाकी सब अदर हैंडीकैप्ड के लिए एक सीट है, मनोविकार बहु दिव्यांगता के लिए एक सीट है। वेतनमान इसका देखिए आप तिरपन हजार एक सौ से लेकर एक लाख सड़सठ हजार आठ सौ। तो जो बीपीएससी का जो आपका वैकेंसी होता है उसमें भी आप लगभग इतना ही देखते हैं वेतनमान, ठीक है। तो ये ऑफिसर लेवल का पोस्ट है, बहुत अच्छा पोस्ट है। ब्लॉक में इसका जो है पोस्टिंग होता है किसी भी ब्लॉक में, और बहुत ही अच्छा पोस्ट है, अधिकारी लेवल का, बहुत सारे पावर्स होते हैं इनके पास, अच्छा रुतबा होता है। तो यदि आप भरना चाहें तो निश्चित रूप से भरिए। और लड़कियों को तो मैं विशेष करके कहूँगा कि लड़कियों के लिए बहुत ही बेहतरीन पोस्ट है, आप लोग जरूर से जरूर भरिए। शैक्षणिक योग्यता देखें तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक डिग्री जो आपका बीपीएससी के लिए होता है वही यहाँ पर भी है। आयु सीमा यदि देखें तो 1 अगस्त 2021 को न्यूनतम होना चाहिए 21 वर्ष, मतलब मिनिमम जो है 21 वर्ष, और अधिकतम जो है रिजर्व्ड के अनरिजर्व्ड के लिए 37 वर्ष है, ठीक है। पिछड़ा वर्ग के लिए जो है पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़े वर्ग की महिला एवं अनारक्षित महिला के लिए 40 वर्ष है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एज जो है वो आपका बीपीएससी के ही समान है यहाँ पर भी, तो कुछ खास अंतर यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। आगे देख लेते हैं इधर आपका क्या-क्या परीक्षा होगी। तो बीपीएससी से यहाँ पर एकमात्र अंतर है, यह हम लोग देखेंगे। प्रारंभिक परीक्षा जो है वो जैसे बीपीएससी का होता है, 150 अंक का पेपर होता है, 150 प्रश्न होते हैं, 2 घंटे दिए जाते हैं, तो वही होगा यहाँ पर भी। मुख्य परीक्षा में देखें तो यहाँ पर भी सामान्य हिंदी 100 अंक का है, जैसा बीपीएससी में होता है। आपका पेपर 1 है, यह भी 300 अंक का है, 3 घंटे का, सेम टू सेम वही है। फिर आपका पेपर 2 है, वह भी 300 अंक का, यहाँ पर भी सेम टू सेम है। लेकिन यहाँ पर जो वैकल्पिक विषय है उसमें यदि आप बीपीएससी का नोटिफिकेशन देखें, जनरल जो बीपीएससी का एग्जाम होता है जो सिक्सटी सेवेंथ होने वाला है अक्टूबर में, उसका यदि देखें तो आप देखेंगे कि वहां पर 37 सब्जेक्ट टोटल दिए हुए रहते हैं जिसको कि आप वैकल्पिक विषय के रूप में चुन सकते हैं। लेकिन ये चूंकि child development and project officer का जॉब है तो यहाँ पर मात्र 4 विकल्प आपको दिए जाते हैं वैकल्पिक विषय के लिए। पहला है आपका गृह विज्ञान यानी कि होम साइंस, दूसरा है आपका मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी, तीसरा है आपका समाजशास्त्र यानी कि सोशियोलॉजी, और चौथा है श्रम एवं समाज कल्याण। ठीक है, तो इन चारों विषय में से एक विषय आप चयनित कर सकते हैं और उसकी पढ़ाई आप कर सकते हैं वैकल्पिक विषय के लिए। सबका जो है सिलेबस छोटा-छोटा होता है, ज़्यादा कुछ इसमें दिक्कत नहीं होती है, तो आप भर सकते हैं। और यदि आप इसको भरते हैं तो आप अपना बीपीएससी का भी इसी में से किसी कोई एक सब्जेक्ट जो यहाँ चुनते हैं वही चुन लीजिए, तो आपको बीपीएससी और इसके लिए दोनों के लिए एक ही सब्जेक्ट हो जाएगा, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तैयारी करने के लिए। ठीक है, यहाँ पर भी जो है 300 अंक है जिस प्रकार से होता है वो। साक्षात्कार यहाँ पर भी 120 अंक का है, तो टोटल मिलाकर के यहाँ पर भी एक हज़ार बीस नंबर का आपका टोटल मेंस एग्जाम होगा और इसी से मेरिट तैयार किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं, सिलेबस भी लगभग सेम ही है। प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य विज्ञान हो गया, मतलब जनरल साइंस हो गया, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं मतलब कि करंट अफेयर्स हो गया, भारत का इतिहास तथा बिहार के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, सामान्य भूगोल, बिहार के प्रमुख भौगोलिक प्रभाग तथा यहाँ की प्रमुख नदियां। सेम टू सेम जो है आपका प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस और मुख्य परीक्षा का भी सिलेबस सेम टू सेम जैसा बीपीएससी में होता है वही आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। केवल वैकल्पिक विषय जो है उसी में अंतर है, बाकी किसी भी आपका कोई भी अंतर नहीं है। ठीक है, यहाँ पर ये चीज याद रखिएगा कि एक बार वैकल्पिक विषय के चयन के बाद उसमें किसी भी प्रकार का बदलाव मान्य नहीं होगा। वैकल्पिक विषयों का मानक लगभग वही होगा जो पटना विश्वविद्यालय के तीन वर्षीय ऑनर्स परीक्षा का है। तो यदि कोई लोग आपका साइकोलॉजी इत्यादि में जो ऑनर्स कर चुके हैं, होम साइंस इत्यादि में ऑनर्स कर चुके हैं पटना विश्वविद्यालय के से, तो उनके लिए यह सुनहरा अवसर है। ठीक है, क्योंकि वही सिलेबस होने वाला है तो लगभग, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मुख्य परीक्षा हेतु अनिवार्य विषय बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले सम्मिलित संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए निर्धारित विषय यथा सामान्य हिंदी एवं सामान्य अध्ययन होंगे। तो मुख्य परीक्षा परीक्षा का तो यहाँ पर साफ ही लिख दिया कि वही सिलेबस होगा टोटल। ठीक है, अब इसमें मुख्य प्रारंभिक परीक्षा में सफल उम्मीदवारों को मुख्य परीक्षा के लिए अलग से पुनः समय आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे, जैसा बीपीएससी में होता है जनरल में वही होगा यहाँ पर भी। प्रारंभिक परीक्षा एवं मुख्य परीक्षा के आवेदनों में दी गई सूचनाओं में भिन्नता होने की स्थिति में आवेदक को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने से वंचित किया जा सकता है। सेम टू सेम वही है यहाँ पर भी। आगे आरक्षण इत्यादि से जुड़े हुए प्रावधान जो है वो सेम ही है टोटल, तो आपको पता ही होगा, इसको बताने की जरूरत नहीं है। जितने भी आरक्षण से जुड़े हुए प्रावधान हैं वो सेम टू सेम है, बाकी सब वही कुछ सब लिखा हुआ है, कुछ खास इसमें है नहीं। प्रमाण पत्र के साक्षात्कार में उपस्थित होने के समय ये सब प्रमाण पत्र चाहिए, तो इसकी ज़रूरत नहीं है अभी जानने की आपको। ठीक है, ये सब आप खुद से पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पर शुल्क जो लगेगा, आवेदन भरने का जो शुल्क है वह छः सौ रुपया है आपका अनारक्षित के लिए, सामान्य अभ्यर्थियों के लिए। ठीक है, और बिहार राज्य के के एस सी एस टी के लिए जो है आपका एक सौ पचास रुपया है। यहाँ पर महिला उम्मीदवारों के लिए एक सौ पचास रुपया है। ठीक है, सभी महिला उम्मीदवारों के लिए एक सौ पचास रुपया ही होगा। ठीक है, दिव्यांगों के लिए भी एक सौ पचास रुपया है। तो अधिकतम जो है आपका छः सौ रुपया है और न्यूनतम जो है आपका एक सौ पचास रुपया है, ना बीच का कुछ है ना कुछ है। ठीक है, तो या तो छः सौ रुपया या फिर डेढ़ सौ रुपया। ठीक है, आगे देख लीजिए और क्या क्या है, तो इसमें कुछ खास और दिया हुआ नहीं है। पेमेंट करने और आवेदन के बारे में दिया हुआ है। ठीक है, तो ये सब भी आपका जैसा आपका बीपीएससी का फॉर्म आप भरते हैं सेम टू सेम वही होने वाला है, कुछ भी खास इसमें नहीं है। ठीक है, तो ज़रूर से ज़रूर फॉर्म भरिए और इसके बारे में रणनीति लेकर के मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा। जैसे बीपीएससी का रणनीति आप लोगों को बताया था, उसी प्रकार से इसका भी रणनीति जल्दी बताऊंगा मैं। ठीक है, तो आप लोग टेंशन ना लीजिए और तैयारी शुरू कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पर और भी कुछ है तो ये सब फॉर्म भरने के दिशा निर्देश दिए गए हैं, और कुछ खास है नहीं इसमें, ठीक है। तो बस तैयार हो जाइए, 55 सीट है तो ठीक है, कोई बात नहीं है। हम हमें तो एक ही सीट चाहिए ना, आपको तो एक ही सीट चाहिए। तैयारी करने तैयारी करने से हमें कौन रोक सकता है। और बीपीएससी की तैयारी करते ही हैं, केवल एक ही सब्जेक्ट जो है आपका, यदि ऑप्शनल यही है, चारों में से यही चारों में से आपका एक है, तब तो वेल एंड गुड है, तब तो मतलब बिल्कुल ही भरना चाहिए आपको, हंड्रेड परसेंट भरना चाहिए। यदि ऑप्शनल ये नहीं भी है तब भी आप फॉर्म जरूर भरिए, ठीक है, और तैयारी कीजिए। और एकदम डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, कम सीट है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म भरिए और बिल्कुल तैयारी कीजिए, ठीक है। जितना भी मदद हो सकेगा मेरे चैनल की तरफ से, मेरी तरफ से मैं ज़रूर करूंगा, ठीक है। तो चलिए, यही जानकारी आप लोगों को देनी थी। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि अन्य वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके बारे में भी मैं जल्दी रणनीति बनाने वाला हूं, तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे, इसके लिए सब्सक्राइब करना जरूरी है और बेल आइकॉन दबाना जरूरी है। और यदि चैनल पर पहले से सदस्य हैं तो लाइक कर दीजिए, ठीक है, और कमेंट करते रहिए। यदि कुछ पूछना हो तो कमेंट करते रहिए, या फिर हमें प्रोत्साहित करने के लिए भी कमेंट कर सकते हैं आप। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो तारीफ कर सकते हैं, यदि बुरा लगता है तो आप आलोचना कर सकते हैं या फिर कुछ सुझाव दे सकते हैं, ठीक है। तो कमेंट भी लगातार करते रहिए, तो यही हमारे बीच जो है ना जुड़ने का माध्यम होता है, इसलिए कमेंट लगातार करते रहिए, ठीक है। तो चलिए अब मुझे दीजिए इजाजत, जय हिंद, वंदे मातरम।